Well तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे क्या हमें John Cena का PAYBACK के अंदर कोई मैच देखने को मिल सकता है, इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है इस बारे में, एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं एज के कॉन्ट्रैक्ट को लेकर एंड Erick Rowan की तरफ से Bray Wyatt को लेकर ट्रिब्यूट देखने को मिला है उनकी तरफ से उनके सोशल मीडिया पे, इस बारे में बात करेंगे एंड और भी अपडेट है इस वाली वीडियो के अंदर, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके सो चलते फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, और यह हमें देखने को मिल रहा है सी एम पंक की तरफ से। तो सी एम पंक जो कि अपने रिसेंट के क्लब सेरेमनी में जाते हुए दिखाई देते हैं और उस क्लब सेरेमनी के अंदर वो Bray Wyatt यानी कि विंधम को याद करते हुए दिखाई देते हैं। उनकी तरफ से ट्रिब्यूट देखने को मिलता है जहां पर सी एम पंक का कहना था कि, कि Bray Wyatt जो कि WWE के लेजेंड सुपरस्टार थे एंड प्रोफेशनल Wrestling के लेजेंड सुपरस्टार थे, ग्रेट माइंड थे एंड जो कि एक तरीके से कहे तो इस बिजनेस के अंदर एक काफ़ी यूनिक टाइप का कैरेक्टर, यूनिक टाइप की वाइब्स लेके आते थे। ऐसा कुछ यहाँ पर सी एम पंक जो कि कहते हुए दिखाई देते हैं Bray Wyatt को लेकर और Bray Wyatt को वो रिमेंबर करते हुए दिखाई देते हैं इस सेरेमनी के अंदर। इनकी तरफ से हमें यहाँ पर ये कुछ ट्रिब्यूट देखने को मिलता है जो कि Bray Wyatt को लेकर सी एम पंक की तरफ से। वैसे यही कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये भी Bray Wyatt से रिलेटेड ही है। तो Bray Wyatt को लेकर Wrestling ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर जो कि अपने जो कि पॉडकास्ट के अंदर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं डेव मेल्टजर, जहाँ पर उनका ये कहना था कि Bray Wyatt को जब WWE से रिलीज़ किया गया था तभी से वो हार्ट इशूज़ को लेकर थोड़ा बहुत डील कर रहे थे, लेकिन ये जो इश्यूज़ थे वो बाद में ज़्यादा होते हुए दिखाई दिए। ऐसा कुछ यहाँ पर Wrestling ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर कहते हुए दिखाई देते हैं। एंड ऑल्सो ये भी रिपोर्ट देखने को मिलता है कि Bray Wyatt काफ़ी ज़्यादा क्लोज थे ऑल एलीट Wrestling के साइन करने से लेकर कॉन्ट्रैक्ट को, क्योंकि मतलब WWE के रिटर्न के पहले उनको मतलब चांसेस और पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी थी कि वो हो सकता था कि ऑल एलीट Wrestling के अंदर साइन करते हुए दिखाई दे जाए, लेकिन उससे पहले ट्रिपल एच ने बुला लिया और वो साइन करते हुए दिखाई दे जाते हैं WWE के साथ में। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि Wrestling ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर की तरफ से, डेव मेल्टजर की तरफ से ये कुछ यहाँ पर अपडेट देते हैं Bray Wyatt को लेकर। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है Erick Rowan की तरफ से। तो भाई Erick Rowan की तरफ से काफ़ी ज़्यादा EMOTIONAL MESSAGE देखने को मिलता है जो कि Bray Wyatt के लिए, जहां पर Erick Rowan काफ़ी कुछ चीज़ें कहते हुए दिखाई देते हैं। जहां पे एरिक का कहना था कि writing this down makes my soul foggy and heart ache, यानी कि ये लिखते हुए उनको काफ़ी ज़्यादा और भी दुख और काफ़ी ज़्यादा उनका जो हार्ट है, दिल है, वो काफ़ी ज़्यादा गहरा दुख में चले जा रहा है। Over twelve years ago from the island of F C W we would talk of our mutual love of horror movies and music before embarking on this crazy journey that brought us around the world with John, यानी कि Bray Wyatt को लेकर, मतलब वाइट फैमिली को लेकर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर इनका ये कहना था कि 12 साल पहले एफसीडब्ल्यू में हम एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा बातचीत करते थे, जहां पे हम बात करते थे हॉरर मूवीज़ के बारे में, म्यूज़िक के बारे में, एंड फिर वहाँ पे हमारी जो मुलाकात होती है वो जॉन ह्यूबर यानी कि लूक हार्पर के साथ में होती है। In the process of something happening this family we portray weekly in the wrestling world, and इन सारे प्रोसेस में हमने वाइट फैमिली को साथ लेके आते हैं जो कि वर्ल्ड के सामने प्रोफेशनल Wrestling के, एंड ये जो बॉन्ड था ये इनके रियल लाइफ का बॉन्ड बन, बन चुका था। We spend more time together over the next few year, यानी कि आने वाले कुछ सालों में इन्होंने एक साथ काफ़ी ज़्यादा टाइम बिताया और इसके बाद इनके पास इनकी खुद की भी फैमिली हो गई थी। And strengthening our bond as we deal with life trials, यानी कि जो लाइफ के जो भी ज़िंदगी में चीज़ें देखने को मिल रही थी उससे ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग बन रहे थे इनके bond. And eventually this family grow with the introduction of Adam, यानी कि इसके बाद इस फैमिली के अंदर एडम भी ज्वाइन होते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि Braun Strowman. As did our love for one another, यानी कि हम एक दूसरे के लिए काफ़ी ज़्यादा अपना प्यार दिखाते हैं। Life is some time unfair, life जो कि कभी कभी जो कि काफ़ी ज़्यादा अनफेयर हो जाती है। I want to pick up the phone and talk to my brothers, मैं फ़ोन उठाकर अपने भाइयों से बात करना चाहता हूँ। For when I think of the Windham, जब मैं अपने विंडम के बारे में सोचता हूँ it makes me think of John, मुझे फिर जॉन ह्यूबर यानी कि लूक हार्पर के बारे में भी सोचना पड़ता है। Then the reality of the crazy truth that they are no longer with us, जो कि रियलिटी काफ़ी ज़्यादा हर्ट करती है कि अब वो हमारे साथ नहीं है। Though I know they are always listening and smiling, मैं जानता हूँ कि वो हमेशा हमें सुन रहे हैं और स्माइल कर रहे हैं। With their sudden passing I can not state enough how much they love their families, my hearts for their kids and uh, for Jojo, Amanda, for their brother, sister or anyone lucky enough to call them a friend. I love you both uh, so much. This is only good goodbye for now. I will see you down to the road. यानी कि वो यही कहते हुए दिखाई देते हैं कि ये सारी चीज़ें उनके लिए प्रोसेस कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो पाता है और उनका हार्ट हमेशा ही जोजो के लिए एंड उनके भाइयों के लिए एंड जो उनके किड्स हैं उनके लिए हमेशा रहेगा। एंड वो चाहते हैं कि अभी फ़िलहाल के टाइम गुड बाय करें, लेकिन आने वाले डाउन टू द रोड के अंदर वो ज़रूर Bray Wyatt से मिले। तो ऐसा कुछ यहाँ पर Erick Rowan कहते हुए दिखाई देते हैं इस मैसेज के अंदर, यानी कि Erick Rowan की तरफ से भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि डेफिनेटली यार ये काफ़ी ज़्यादा बुरा देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर भी क्या ही कर सकते हैं, जो ट्रूथ हो चुका है अब इसको कुछ कह भी नहीं सकते और नहीं कर सकते हैं।
वेल, इसको लेकर क्या ही कहें। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है the rated R superstar Edge को लेकर। तो एज का जो WWE के साथ में कॉन्ट्रैक्ट देखने को मिला था वो तो सितंबर के अंदर ख़त्म होते हुए दिखाई देगा। तो क्या एज हमें एक और नया कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हुए दिखाई देंगे WWE के साथ में? इसको लेकर करंटली कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन एक अपडेट ऐसी देखने को मिल रही है कि एज का अभी भी किसी भी कंपनी के साथ में कोई भी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर नेगोशिएशंस ना ही देखने को मिला है, ना ही वो WWE के साथ में, ना ही वो ऑल एलाइट Wrestling के साथ में। और बताया ये भी जा रहा है कि अगर WWE के साथ में वो नेगोशिएशंस करके कॉन्ट्रैक्ट साइन कर भी देते हैं ना, तो WWE यहाँ पर उस कॉन्ट्रैक्ट को काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट रखने वाली है। ये कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रहा है एज के कॉन्ट्रैक्ट को लेकर। तो देखते हैं वैसे क्या कुछ देखने को मिलता है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है AOP को लेकर। तो भाई AOP क्या हमें WWE के अंदर रिटर्न देखने को मिलेगी? तो मिलेगी तो क्या हमें इनका रियूनियन देखने को मिलेगा, जो कि ऑब्वियसली सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के साथ हम सभी लोग जानते हैं मसाया वाला जो गेमिक देखने को मिलता था। तो फिलहाल के टाइम पे जो करंटली अपडेट देखने को मिली है AOP को लेकर, AOP का रिटर्न तो हमें NXT के अंदर देखने को मिलेगा। तो ऐसे में चांसेस Seth Rollins के साथ में रियूनियन के काफ़ी कम है, और लेकिन एक बंदे के साथ में रियूनियन देखने को मिल सकता है और वो है पॉल एलरिंग, जो कि हमें पुराने मैनेजर देखने को मिलते थे AOP के, तो वो उनके साथ में रियूनियन करते हुए दिखाई देंगे और ये सब सुपरस्टार हमें साथ में देखने को मिलेंगे। अभी Seth Rollins के साथ में रियूनियन का WWE का कोई भी प्लान नहीं है AOP को लेकर। तो ये कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रहा है इनसे रिलेटेड। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट है सीना के अपोनेंट को लेकर। तो भाई John Cena का नेक्स्ट अपोनेंट हमें कौन देखने को मिलेगा, पे बैक के लिए क्या कुछ होते हुए दिखाई देगा John Cena के लिए? तो करंटली अपडेट यही है कि भाई John Cena का मतलब अभी तो कोडी रोड्स के साथ बताया जा रहा है, कल भी मैंने अपडेट आप लोग को दिया था वीडियो के अंदर, लेकिन पे बैक के लिए क्या कुछ प्लान्स हैं, जैसा कि आज हमें स्मैकडाउन के अंदर देखने को मिला जिमी ऊसो कन्फ्रंट करते हुए दिखाई देते हैं John Cena को। तो बहुत लोग का स्पेकुलेशन करना था कि John Cena वर्सेस क्या पता हमें जिमी ऊसो PAYBACK के अंदर देखने को मिल जाए, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें John Cena versus Jimmy Uso Payback के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। बट इतना बताया जा रहा है कि पे बैक के अंदर होस्ट करने वाले हैं जो कि John Cena. तो ऐसे में यहाँ पर पॉसिबल है कि छोटा सा रेसलिंग मैच देखने को मिल सकता है John Cena की तरफ से, वो भी PAYBACK के अंदर। तो देखते हैं भाई क्या कुछ देखने को मिलता है, या छोटा सा कोई मैच देखने को मिलता है स्क्वॉश टाइप का, या फिर John Cena हमें यहाँ पर एक एक मतलब छोटा सा कोई मैच लड़ते हुए दिखाई देंगे। आप लोग का क्या ओपिनियन है इस थिंग के ऊपर, इन सारे अपडेट्स को लेकर कमेंट सेक्शन में बता देना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।